एक्सेल के इस सेशन के ज़रिए हम जानेंगे lock, protect, protect sheet, protect workbook, hide और अनहाइड के बारे में। जैसा कि सबसे पहला क्वेश्चन है, go to the first sheet, select the entire sheet and unlock it. हमें सबसे पहले हमें पहले शीट पे जाना है। ये शीट फर्स्ट है, हम इस पे चले गए और हमें यहाँ एंटायर शीट यानी पूरी शीट सेलेक्ट करनी है, तो हमें यहाँ क्लिक करना होगा। ये पूरी शीट सेलेक्ट हो गई। अब इसके बाद अनलॉक करना है। होम में अलाइनमेंट में जाएंगे, अलाइनमेंट का डायलॉग बॉक्स खोलेंगे और यहाँ पे लास्ट टैब हमें प्रोटेक्शन का मिलेगा। प्रोटेक्शन में जाएंगे, यहाँ लॉक ऑप्शन पे टिक है, इसको अनटिक करेंगे और ओके। ये हमारा पूरी शीट अनलॉक हो गई। Next question, now select the entire table and lock it. अब हमें ये टेबल सेलेक्ट करना है और फिर से लॉक करना है। अलाइनमेंट में गए, अलाइनमेंट के डायलॉग बॉक्स में यहाँ प्रोटेक्ट, प्रोटेक्शन टैब में यहाँ लॉक पे टिक किए और यहाँ ओके। ये हमारा सेलेक्टेड, जितना सेलेक्टेड एरिया है वो लॉक हो गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Now protect your sheet, you can't make any changes within the table, but you can make any changes to the rest of the part, rest part of the sheet. अब हम यहाँ पे इसके अलावा अब यहाँ पे हम प्रोटेक्ट, प्रोटेक्शन लगाएंगे और इस प्रोटेक्शन से क्या होगा, रिव्यू में जाते हैं और यहाँ प्रोटेक्ट शीट लगाते हैं। यहाँ पासवर्ड डालिए, हमने पासवर्ड डाल दिया, ओके, री इंटर पासवर्ड, फिर वही पासवर्ड एक बार और, और ये ओके, ये हमारा प्रोटेक्ट हो गया। अब अगर हम बाहर देखें तो बाहर लिख सकते हैं, बट इस सेल के अंदर जाएंगे वैसे ही यहाँ पे ये हमें कुछ ये बता रहा है कि उतना सेल, सेल रीड ओनली है, हम यहाँ कोई चेंजेस नहीं कर सकते। बट उस अगर टेबल के बाहर की बात करें तो हम यहाँ चेंजेस कर सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Go to the second sheet and protect it, make any changes. Now you can't make any changes to the entire sheet. मतलब सेकेंड शीट में जाने के लिए और यहाँ पे।